आज हम बनाएंगे गेहूं के आटे से केक, जो कि हेल्दी के साथ टेस्टी भी होगा, क्योंकि मैंने इसे बनाने के लिए चीनी का इस्तेमाल नहीं किया है और आप बिना ओवन के इसे कढ़ाई में ही बना के तैयार कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं कैसे। सबसे पहले बोल में ऐड कर देंगे एक बड़ा कटोरी गेहूं का आटा। फ्लेवर के लिए मैंने इलायची ली है, आप एसेंस ले सकते हैं, लेकिन इलायची का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है इस केक में। आधा टीस्पून बेकिंग सोडा ऐड कर देंगे और एक चम्मच बेकिंग पाउडर ऐड करेंगे। अगर आपके पास बेकिंग पाउडर या बेकिंग सोडा नहीं है तो आप इसमें एक चम्मच इनो भी ऐड कर सकते हैं। दो बड़ा चम्मच घी ऐड करेंगे। हम इस केक को हेल्दी बना रहे हैं तो मैंने सभी चीज़ें हेल्दी ली हैं, आप इसकी जगह ऑयल ले सकते हैं या फिर बटर। और अभी इधर मैंने एक मिक्सर जार ले लिया है, इसमें मैं ऐड कर रही हूँ एक कप गुड़ और साथ ही में मैंने ऐड किया है एक कप दूध और इन दोनों चीज़ों को अच्छे से पीस लूँगी। और अभी हमने जो ड्राई इंग्रेडिएंट्स लिए न थे ना, उसमें गुड़ वाले दूध को थोड़ा थोड़ा ऐड करेंगे और एक ही तरफ मिक्स कर लेंगे इसे अच्छे से। ध्यान देना है इसमें गुठलियाँ नहीं बननी चाहिए। आप चाहें तो गुड़ को थोड़ी देर के लिए दूध में छोड़ सकते हैं, इससे क्या होगा, गुड़ मिक्स हो जाएगी, आपको मिक्सी वाला प्रोसेस करने की ज़रूरत नहीं है। तो देखिए मैं थोड़ा थोड़ा दूध ऐड कर रही हूँ, इसे अच्छे से मिक्स करें। ध्यान देना है इसमें गुठलियाँ नहीं बननी चाहिए, एकदम परफेक्ट बैटर बना के तैयार करना है। तो इसमें दो चम्मच दूध मैंने और एक्स्ट्रा ऐड किया था क्योंकि मुझे ये बैटर काफ़ी थिक लग रहा था। तो ये देखिए बैटर हमारा बन के तैयार हो चुका है और आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। तो अभी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक चम्मच नींबू का रस और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जैसे ही नींबू का रस इसमें मिक्स होगा तो बैटर काफ़ी फ्लफ़ी और हल्का हो जाएगा। और अगर आपके पास नींबू का रस नहीं है तो आप इसमें विनेगर ऐड कर सकते हैं या फिर दो चम्मच दही। तो यहाँ पर हमारा बैटर तैयार हो चुका है। अभी हम फटाफट से इसे केक टीन में ट्रांसफ़र करेंगे। तो अभी मैंने यहाँ पर लिया है केक टीन और इसमें मैं घी लगा रही हूँ। अगर आपके पास केक टीन नहीं है तो आप यहाँ पर कोई टिफ़िन वगैरह भी ले सकते हैं जो स्टील का होता है वो वाला। और इसमें हम बैटर को ट्रांसफ़र कर देंगे। तो आप बैटर की कंसिस्टेंसी देख सकते हैं कितनी परफेक्ट बनी है। और इस तरीके से इसे टैप कर देंगे। टैप करने से क्या होगा, इसमें जो भी एयर बबल्स होंगे वो ख़त्म हो जाएंगे। अब ऊपर से थोड़े से मैं चॉप किए हुए ड्राई फ्रूट्स ऐड कर रही हूँ, इससे हमारी केक देखने में अच्छी लगेगी। अब हम इसे जल्दी से बेक कर लेते हैं। तो बेक करने के लिए मैंने कढ़ाई रख दी है गैस पर और इसमें इस तरीके का स्टैंड रख रही हूँ। अभी हम इसमें केक टीन रख देंगे और केक टीन रखने के बाद इसे कवर करके तीस से चालीस मिनट के लिए धीमी गैस पर बेक होने देंगे। तो तीस से चालीस मिनट के बाद हमारा केक अच्छे से बेक हो चुका है। आप देख सकते हैं फूल के दुगना हो गया है। तो मैंने टूथपिक इसके अंदर ऐड की है और आप देख सकते हैं एकदम क्लीन निकल रही है। तो ये तरीका है कि आप चेक कर सकते हैं कि आपका केक बेक हुआ है या नहीं। अगर नहीं बेक होता है तो आप इसे दस से पंद्रह मिनट के लिए और बेक कर सकते हैं। तो अभी हम इसे रूम टेम्परेचर पर ठंडा करेंगे तभी इसे डिमोल्ड करेंगे। तो मैंने केक को ठंडा करके ले लिया है और फटाफट से मैं इसे डिमोल्ड कर रही हूँ। आप देख सकते हैं परफेक्ट अच्छे से ये बेक हुआ है, कलर काफ़ी अच्छा आया है। तो अभी मैं आपको इसे कट करके दिखाती हूँ कि कितना स्पॉन्जी और टेस्टी केक हमारा बनके तैयार हुआ है। तो आप देख सकते हैं हमारा गेहूं के आटे से बेहद ही टेस्टी और healthy cake बनके तैयार हो जाता है। तो आप भी ट्राई करें। ऐसी मोर रेसिपीज़ के लिए सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दें। Okay bye.